अगर आपका भी mobile free fire game को खेलते समय लेग करता है और गर्म होता है तो दो ऐसे setting इस वीडियो में आपको बताऊंगा जिसको आपको जहे अभी के अभी off कर लेना है क्योंकि उसी setting के बज़े से आपका device free fire game को खेलते समय लेग करता है और साथ-साथ गर्म होता है अगर आपका mobile का battery free fire game को खेलते समय तेजी से डाउन होता है तो आपको जहे वीडियो के एंड में एक ऐसा tips देने वाला हूं जिसको आपको free fire game के अंदर अपला ही करना है उसको जश्ट आप करेंगे तो आपका mobile का battery free fire जब आप खेलेंगे तो ज़्याद आप चलेगा कौन सी हो setting है जानन की important videos हमें साब मिलती रहती है ओके चलिए फिर विडियो को स्टार्ट करते हैं तो चलिए मैं आपको बाताता हूं कि कौन कौन सी setting है जिसको आपको जोए अभी कभी off कर देनी है तो सबसे पर आपको कानक है आपको free fire की setting पा जाना है और आपको जोए देखनों को मिलेगा ए यह smooth, standard or ultra max आपको देखनों को नहीं मिलेगा क्योंकि free fire max के अंदर max जो है graphics के वल देखनों को मिलते हैं तो आपको देखना है कि आप कौन से graphics पर खेलते है क्योंकि अगर आप हाई करते हैं तो free fire के दोरा एक खुद suggestion दिया जाता है कि अगर आप इसको high करते हैं high fps को अगर आप हाई करते हैं तो हो सकता है कि आपको जोए कुछ lagging देखनों को मिले यहाँ आप आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं बोला भी गया है तो आपको जो को मिलता है एक replay को option replay पर जाना है ने आप आपको जोए दो option देखनों को मिलते हैं on और off तो simply आपको जोए इसको off कर देना अगर आपके mobile के अंदर replay on है तो आपको जोए off कर देना अब ऐसा क्यों करना है यह मैं आपको सबसे पहले बता आता हूँ जैसा कि आप सभी को पता होगा कि reply option से होता क्या है कि जब भी आप किसी भी game को खेल रहे होते हैं तो game को जाए record करता है replay option अगर आप में on होगा तो record होता है तो दोस्तो गेम जब भी record होता है तो उसका टोटल लोड़ आपके mobile पर ही पारता है और जयतना जदा लोड़ परेगा आपके mobile पर उतना ज अगर आप किसी वीडियो बनाते हैं यूटूब के लिए या कहीं और के लिए तो आप इसको और रख सकते हैं लेकिन आप के वह सोग के लिए रिप्ले ऑप्शन को आउन रखे हैं तो मैं तो बहुत दूंगा कि भाई अभी कि अभी इसको बंद कर देजी क्योंकि इससे मोब मोबाइल के हिसाब से आपको कौन से ग्राफिस पर खेलना चाहिए याई अगर आपके मोबाइल के अंदर 2GB, 3GB, 4GB, 6GB, RGB RAM है तो आपको स्मूज ते स्टेंडर, अल्ट्रा, मैक्स और ग्राफिक्स में से कौन से ग्राफिक्स पर खेलना चाहिए साथ-साथ पूरी डिस्प मिलता हूं कि से चाहिए बड़ाइग कर दीएगा चाहरों को सब्सक्राइब कर दीएगा और आप हमने बढ़ताएगा कि आपको ये वीड़ाइग कैसी लगी मिलता हूं कि से चाहिए यूवे अपना ख्यार रहेएगा जाए लिग, अंड मात्रम